Hey friends, it's Yamini. Welcome back to my channel. Hope you all are doing good. तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैर फॉल के बारे में और उसमें भी हम बात करेंगे अलोपेशिया के बारे में अलोपेशिया की प्रॉब्लम काफी लोगों को हो जाती है और मुझे भी ये प्रॉब्लम हो गई थी तो इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि मुझे ये प्रॉब्लम कैसे हुई मैंने इसके लिए क्या होम रेमेडी अप्लाई करी और इसे ठीक होने में कितना टाइम लगा तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले अलोपेशिया होता क्या है अलोपेशिया होता है कि जब आपके बॉडी के किसी स्पेसिफिक पार्ट से बाल निकल जाते हैं और आपकी स्किन शो होने लगती है तो उसे अलोपेशिया कहते हैं मुझे ये problem start हुई थी मेरे head के back side में अब alopecia क्यों हो जाता है इसके काफी सारे reason है ये किसी भी वज़े से हो सकता है कुछ लोगों को ये genetically होता है कुछ लोगों को ये after pregnancy ये problem हो जाती है कुछ लोगों को ये poor nutrition की वज़े से हो जाता है तो मुझे जो ये problem हुई थी ये after pregnancy जो मेरा hair fall start वा था उसकी वज़े से हो गई थी तो उस time पे जो मेरा baby है वो सिफ 4 मंत का था और मुझे ये feel हुआ कि मेरे head के back side में जो है वो बाल नहीं feel होते थे और skin सा feel होता था तो बाद में मुझे पता चला कि ये alopecia है तो अब ये ठीक कैसे हो जाता है हम इस बारे में बात करेंगे तो alopecia की problem है चाहे hair fall है ये ठीक हो जाता है इनके लिए हम home remedy apply कर सकते हैं लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप कोई भी home remedy apply करेंगे तो उसमें time लगता है home remedy चाहे आप skin के लिए कर रहे हो चाहे आप hair के लिए कर रहे हो या कि चाहे किसी भी disease के लिए कर रहे हो home remedies से cure होने में थोड़ा सा time लगता है बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि उस बीच आपको बिल्कुल भी stress नहीं लेना है क्योंकि stress की वज़े से आपकी ये problem ठीक होने में ज्यादा लंबा time लग सकता है और मुझे जो ये problem start वी थी वो start वी थी जब मेरा baby 4 month का था और उसी time पे मैंने अपना YouTube channel खोड़ना start किया था ये क्या मेरे बाल जढने start हो रहे हैं मैं तो गंजी हो रही हूँ तो अभी तो मैंने YouTube channel start किया है अब मेरा video कौन देखेगा मैं कैसे video बनाऊंगी बट मैंने इस problem को बिल्कुल भी stress में कनवर्ट नहीं होने दिया मैंने religiously जो मैंने home remedy अपलाई करी मैंने उसको यूज करना start किया और इसको ठीक होने में लगभग तीन महिने लग गए थे तीन महिने वहां पे उस पार्ट में बाल आना start हो गए थे तो चाहे आपको कोई भी problem है बस आपको इस चीज का धियान रखना है कि आप बिल्कुल भी stress मत लीजिए उस problem को उस problem जो भी problem है उसका क्यों ढूंडिए ना कि उसको stress में convert होने दीजिए तो अब मैं आपको बताती हूँ कि मैंने कौन सी home remedy अप्लाई करी है इसके लिए मैंने तीन चीजें ली है एक तो coconut oil, मेथी दाना और curry leaves यह तीनों की तीनों प्रॉपर्टी जो होती है वो हमारे बालों के लिए बहुत अच्छी होती है तो इन तीनों को आपको लेना है इसका बनाने का प्रॉसेस यह है कि आपको coconut oil जो है उसको आपको गरम करना है और गरम करने के बाद उसमें आपको जब अगर आपको नॉर्मल है तो उसमें भी आप वीकली दो बार आप उसको लगा सकते हैं उससे काफी आपको फाइदा मिलेगा ऩरे समें कर जा एक मेरे अलो वेरा काफी हो ऑकष है, मैं जालो वेर ανα चाश्चिक यह अलोवेरा ज़का पो ли एक क्यित रखी है कि वुक्त वेयं हो अरोपेशा की अलोपेशा की अवी मिल्कॉद, में जो हैर है वो ग्रोथ होनी शुरू हुई और लगभग सिक्स बंत में वहां पर कम्प्लीटी नॉर्मल जैसे मेरे बाल है वैसे ही वहां पर बाल आ गए तो अगर आपको भी अलोपेशा की प्रॉब्लम है या आपको हैर फॉल नॉर्मल भी हैर फॉल है तो आप इस वाले को आप यूज कर सकते हो यह काफी है फॉल है आउप फ्रेंस आपको मेरा यी वीडियो पसंद आया होगा और यह होम रेमीडी है यह ओल है यह मेरे लिए काफी है फॉल रहा है है एंड आइफोब कि आप लोगों के लिए भी हैल्फुल रहेगा आप जरूर इसको ट्राइ क तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तिल देन बाबाई